तो कैज अभी-अभी मैंने भूवन बाम का ताजा खबर देखा और इसको देखने के बाद मेरा आन बान सान सब लुड़ गया है इस सीरीज को देखने के बाद मेरा फर्स्ट रेक्शन था वो बहुत ही पॉजिटिव था बट पता ने लोग मुझे यह क्यों कहते हैं कि मेरा लोगों के लिए नेगेटिव होता है ताजा खबर कैसी थी मुझे अच्छी लगी या नहीं तुम्हें यह सीरीज देखनी चाहिए या नहीं वह मैं तुमको आगे बताओंगा क्योंकि अभी बता दिया न तो तुम मेरी वीडियो एंड तक घंटा नहीं देखोगे तो सब सब्सक्राइबर हूं और मैंने उनकी हर छोटी-छोटी सक्सेस को देखा है और देखके जला भी हूं बड़े में एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि बंदे में पोटेंसियल तो है वो खड़े-खड़े अपने टालेंट से किसी का भी पैंठ घीला कर सकता है क्यों आमीद सब्सक्राइबर है तो ताधाकबर एक वेब सीरीज है जिसमें टोटल छे एपिसोड है और यह सीरीज हॉट स्टार पर रिलीज हुई है पर अब तुम कहोगे कि अबे कुछ नया बोल ले तो हम ही जानते है तो भाई जय जय पठान अबे भाई मेरे नेक्ट वीडियो पठ जबना देखता है उस की किसमत हर जगय से फूटी है वो जहां पर पैर रखता है वहां जिए किशर स्वारूप में थारए जोगेंदर निकलते हैं लेकिन एक दिन ऐसा आता है जिसमें उनकी किसमत चमक जाती है और रात रात और अमीर जाते है अब उसकी काण करता है यह त अच्छी तो है, मज़ा भी देती है, बट वो मज़ा किर्केट में बैटिंग करने वाले लोग कुछ यादा उठाएंगे, देखो ताजा खबर के जो करेक्टर से उनसे तुम गूल मिल जाओगे, और कई जगे पर उनसे कनेक्ट भी करोगे, और तुमको सिरीज देखने में कि कोई non-mature बंदा acting कर रहा है, भुवन की मेनथ हमें साब साब दिखाई देती है, और उनके करेक्टर से हम connect भी करते हैं, और मैं तो relate भी कर गया था, especially जब हो सुलफ सो चाले के पास रहते हैं, ताजा कबर की दूसरी प्लस पॉइंट इसकी एपिसोड की लेंथ है, अब नर्मली वेब सीरीज की एपिसोड लगबख 40-50 मिनट के होते हैं, पर हो ये भुवन के ताजा कबर का हार एक एपिसोड 25-30 मिनट का है, और इसके ये कारण ये सीरीज हमें अपने से जोड़े रहती है, मतलब अगर इसका लेंथ 40-50 मिनट का होता, तो 100% दूमें से आदो लोग इसको देखके बोर हो जाते, बट लेंथ कम होने से ऐसा कुछ नहीं होता, और लेंथ छोटा करना मेरे इसाफ से बहुत ही अच्छा था, थार्ड प्लस पॉइंट, ताजा कबर की तीसरी प्लस प्लस पॉइंट इसकी सपोर्टिं एक्टर एंड इसकी सिनेमेटरफी ह मतलब उनने भुवनबाम का साथ ऐसे दिया है कि जैसे जॉनी चिंज का साथ तीटु मामा बोल ला था, जिस इसे हमारे सामने चीजे प्रेजेंट की जाती है, वो भी अच्छी थी, दुनिय में तीन तरह का लोग रहते हैं, पहले एक्टिं करने वाले, दूसरे ऑपर एक् जादू, भाई के पास फोन आने से ऐसे सकांड होते हैं, जो तुम्हें श्रीज देखने का बाद ही पता चलेगी, बात करें अगर श्रीज की विलन की, तो एक यही चीज थी जो मुझे सही नहीं लेगी, अभाम तोर पर विलन हिरो की गेंट फार देता है, बट यहां पर करती हैं, उसकी पहले से ही ही फटी पड़ी है, हम एसे लगता है, अब ब्रसका फट जो करेंगा बर यहीं थो जलोगा वुपार कि अशनका ही, क्यों नहीं आएगा काई तो अभी बचिए ओबर ऑल मुझे यह सीरीज अच्छी लगी अब मैं इसे मांटर पीस तो नहीं बोल सकता बट कम भी नहीं थी मैं तुम सब को रिकमेंड भी करूंगा एक बार शीरीज देखने के लिए बचे सीरीज में थोड़ी नहीं बहुत ही म बात किया जो तुमें देखनी चाहिए अगर तुम यहां तक आई गयो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाई जी बागी मैं मिलता हूं तुमसे अगली वीडियो को मजदूरी में तो आ थैंक्यू गाइस थैंक्यू सो मजब कमिंग बाई